शायद इसी लिए हमारे हिंदू धर्म के अंतरगत माता लच्मी का जहां पूजन होता है माता लच्मी की जहां अराधना होती है वहां से दरिद्रता को बाहर निकाल दिया दिया कितने दिनों पहले किसी के आधना पंद़रा निन बीजदेन से सफाई क करंपरारंब हो जाता है लेन लच्मी उसी घर में प्रविश्क करते है जहां पर निर्मलता होती है दरिद्रता वहीं प्रविश्च करती है जहां आलस हो बहुत सारा कबड़ा जिसके यहां पड़ा हुआ हो जूटे बरतन जहां पड़े हुए हो जूटी सामागरी जहां पड़ी हुई हो वहां पर दरिद्रता का प्रविश्च हो जाए वहां दरिद्रता प्रविश्च कर जा लच्मी का इसमर्न चता रखोगे, जितना घर को साप रखोगे, उतनी ही लच्मी आप के यह परविश्ट करेगे, पर केवल घर की सफाई से काम नहीं चलेगा, श्यू महापुरान की करता करती है, घर की सफाई के साथ में मन की भी सफाई होना चेए, काम, लोग, आसर, तीव वर्टि कि सफैना करें हमारे भीतर कि अहंकार समया हुआ है हमारे वितर जो काम समय हुआ है मेरे वीतर जो आसक्ती वरी हुए है हमारे वीतर टो लोग लबढ़ा हुआ है तरिश्क्रम अक्र हो हमें इसके अ करें घंते निक dimension कि आपके पास में कुछ नहीं कर दो दंतेरस यह नहीं करती कि आपके पास में कुछ नहीं है तो कुछ घरता ही समान बेच कर हम दूसरी समगरी लेकर जाए नहीं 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 करती है कि आपालच्मी की कता धनमंतरी की कता नहीं करती क्या आप धर जलेकर आपने घर में फ्रीज लाएं वाचिंग मसीन लाएँ आ समान लाएँ आ और कपड़े लाएं आ अबस्त्र लाएं आ भूशन लाएं कई लोगों ने धन्तेरस के महत्व को बिगाड़ दिया कि हमको धन्तेरस के दिन समान लेका राना है चांदी का बरतन लेका राना है ये समान लेका राना है वो समान लेका राना है लाओ मना नहीं है धन्तेरस का दिन ही है धन्मंतरी का दिवसी है क्योंकि धन्मंतरी देव यूरत बड़ने माघ दिन जब मंतन हुआ था तो समें चंदर प्रगट हुए तुन का रम प्रारम हुआ कार्तिक की द्वरशी के दिन जो मंदपन हुआ उसमें काम देनों गाय प्रगट हुआ और मंदपन प्रगट हुआ तर्योधरशी आई धन्मंतरी देव प्रगट हुआ जिनके एक हाथ में शंक है दूसरे हाथ में चक्र है तीसरे हाथ में सुन्दर आउशदी है और जोते में सुन्दर अम्रत का गलश है हुआ हुआ है है तो यह कौन भगवन विश्कु का ही एक अग्ष प्रेव दशी को धन्वंतरी देव प्रगटु जटुर्दशी आई माताल का प्रगट हो गई अमावस्य आई मातालक्ष्मी प्रगट हो गई इसे मंतन में निकल रहा है और धन्वंतरी के हाथ में अम्रत कलेश है इसलिए हमारे यां हिंदू धर्म में यदिती रही है कि धन्टेरस के दिन कोई समागरी खरीदी जाती है इतल की काम बेकी ऊई बस्तू अमखरीदे तो का साब चांडू के बरतन हो जरूरी है चांडी का समाण खरीदना जरूरी जरूरी है तो यह उसमें आपपा पराओ जुड़ा हो डिए। अगर की बच्चों से भी करती बीटिए यहांगा फ़र खानी सामर्थथा और सामर्थथा के अनुसार अगर आपके यहांपर एक प्लेट भी ला कर दे रहे हैं अगे इक चोटा सा बस्तू भी ला कर दे रहे हैं तो आप समझना धन्वंधरी देवता की करपा हुई है और हमा तुमारे घर में आजी बस तुम आई है उसी को आप स्वर्ण की मानले उसी को आप चांद की मानले और उसी का पूजन कर ले